तो दोस्तों ये जो आप काले से दाने देख रहे हैं, अगर आप इसको अपने morpankhi ke paudhe में डाल देंगे तो आपके morpankhi की रुकी हुई ग्रोथ जो है वो शुरू हो जाएगी और आपके morpankhi का पौधा हरा भरा घना हो जाएगा और इसके साथ ही आपके morpankhi के सभी पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाएगी। तो दोस्तों morpankhi का जो पौधा होता है इसको कई नामों से जाना जाता है, जैसे कि इसको इंग्लिश में Thuja के नाम से जाना जाता है, इसके साथ ही इसे विद्या का पौधा भी कहा जाता है। HLD experiment YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अगर आपने भी अपने घर में विद्या का पौधा यानी कि morpankhi का पौधा लगा रखा है और इसकी ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं हो रही है तो इस वीडियो में मैं आपको इसकी ग्रोथ बढ़ाने के साथ ही इसके केयर टिप्स के बारे में भी बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों आप देखिए, ये जो हमारा morpankhi का पौधा है ये बहुत ही छोटा सा मैं नर्सरी से लेकर आया था। अब जैसे कि मैंने इसकी काफी केयर की है, तो इसकी केयर करने के बाद अब मुझे पता चल चुका है कि इसकी केयर कैसे की जाती है और इसको घना कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज दिखाना चाहूंगा। ये देखिए, ये जो हमारा पौधा है इसमें नीचे इस तरीके की ये जो टहनियाँ है, ये देखिए इसके अंदर यहाँ पर ये सूख रहा है। तो इसके सूखने की वजह क्या होती है, देखिए ये जो ब्राउन हमारी ये पत्तियां हो रही है क्यों होती हैं दोस्तों, जैसे कि ये जो पत्तियां हैं बहुत ज्यादा घनी हो जाती है तो इसमें धूप सही तरीके से अंदर नहीं पहुंच पाती है और ना ही इसमें ऑक्सीजन पहुंच पाता है, ना ही इसमें मतलब हवा पहुंच पाती है, इस वजह से ये सूख जाती है। तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, जब भी आपको ये जो टहनियाँ मतलब ये जो पत्तियां सूखती हुई दिखाई दें तो इसको आप या तो इस तरीके से हाथ से छुटा दीजिए। अगर आप इसे हाथ से नहीं छुटा पा रहे हैं तो आप इस तरीके का कोई एक कटर ले लीजिए और इसके बाद आप इस तरीके से एक एक करके इनको कट कर लीजिए। ये देखिए इस प्रकार से आपको सभी को कट कर लेना है, जिससे कि हमारा जो ये पौधा है ये ना सूखे, क्योंकि वैसे तो ये पौधा एक ऐसा पौधा होता है ये कभी खराब नहीं होता है, बस इसकी आपको हल्की फुल्की सी केयर करते रहना चाहिए। तो अगर आप इसकी हल्की हल्की सी इस तरीके से कटिंग करेंगे तो ये कभी भी खराब नहीं होगा। ये देखिए मैं हमेशा इसको चेक करते रहता हूँ कि इसमें कोई हमारी एक ऐसी टहनी तो नहीं है जो सूख रही है। तो चलिए मैं आपको इस सभी पत्तियों को कट करने के बाद इसको क्लीन करके दिखाता हूँ। अभी देखिए दोस्तों इसकी जितनी भी ड्राई पत्तियां थी उन सभी को हमने अलग कर दिया है। तो आपको भी ये काम कर लेना है। अगर कभी भी आपको इस तरीके की कोई भी ड्राई पत्तियां इसमें दिखाई दे आपके morpankhi ke paudhe में तो इसको सबसे पहले आप अलग कर लीजिए, क्योंकि ये आपके पूरे पौधे को सुखा देंगी, इसीलिए आपको इनको अलग कर देना है। तो दोस्तों आपने देखा होगा आपका जो morpankhi का पौधा होता है इसमें कुछ बीज यानी कि सीड बनना शुरू हो जाते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, उन सीडों को आपको अलग हटा देना है, मतलब उसको कट कर देना है। अगर आप उन सीड को इसमें बनने देंगे तो आपके जो पौधा होता है इसकी ग्रोथ रुक जाती है। तो कभी भी अगर आपका पौधा छोटा है morpankhi का और अगर इसमें सीड बनना शुरू हो जाए तो आप उनको हटा दीजिए, क्योंकि होता क्या है इसकी जितनी भी एनर्जी होती है वो सीड को बड़ा करने में लगा देती है और आपके पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। इसी वजह से आपका पौधा ग्रोथ नहीं करता है। तो अब कभी भी अगर आपके पौधे में सीड आ रहे हैं तो आप उन सीड को हटा दीजिए, क्योंकि इससे आपकी ग्रोथ रुक जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों एक फर्टिलाइजर जिससे कि आपका पौधा बहुत ही ज्यादा मतलब इसकी जो पत्तियां हैं हरी भरी हो जाएंगी और घनी भी होना लगेंगी। तो दोस्तों फर्टिलाइजर मैं आपको दो इस्तेमाल करके दिखाऊंगा, एक तो मैं होममेड करके दिखाऊंगा और दूसरा ऑर्गेनिक यानी कि हम जैविक इस्तेमाल करेंगे। एक तो आप घर में, आपको घर में आसानी से मिल जाएगा और दूसरा आप बाजार से ले सकते हैं, लेकिन काफी सस्ता मिलता है, उसको आप किसी भी पौधे में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस फर्टिलाइजर को इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले तो दोस्तों हमें क्या करना होगा, हमारे पास कोई भी एक चीज होनी चाहिए। इसके बाद हम मिट्टी की इस तरीके से गुड़ाई करेंगे। मिट्टी की गुड़ाई करने से दोस्तों होता क्या है, इसमें हमारा जो पौधा होता है इसको ज्यादा हवा मिलती है और इसकी रूट जो होती है मतलब उसको थोड़ा फायदा मिलता है और हमारा पौधा घना होता है। तो समय समय पर आप इस तरीके से इसकी गुड़ाई कर सकते हैं। देखिए जैसे कि हमने इसकी गुड़ाई कर दी है और गुड़ाई करने के बाद अब मैं आपको उसमें एक फर्टिलाइजर डाल के दिखाता हूँ जो कि काफी मतलब जरूरी होता है हर पौधे के लिए। तो दोस्तों ये जो आप काले से दाने देख रहे हैं, अगर आप इसको अपने morpankhi ke paudhe में डाल देंगे तो आपके morpankhi की रुकी हुई ग्रोथ जो है वो शुरू हो जाएगी और आपके morpankhi का पौधा हरा भरा घना हो जाएगा और इसके साथ ही आपके morpankhi के सभी पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाएगी। तो इसको हम कितना डालेंगे, एक चम्मच इसमें डाल देंगे। अगर आपका थोड़ा गमला बड़ा है तो आप इसमें डेढ़ चम्मच भी डाल सकते हैं। तो देखिए जैसे कि हमने इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डाल दिया और इसके बाद हम इसमें इसको इस तरीके से मिक्स कर देंगे। अब अगर दोस्तों आपके पौधे में जैसे कि अगर आपको ये फर्टिलाइजर नहीं मिल पा रहा है तो मैं इसको इस फर्टिलाइजर का आपको नाम भी बता देता हूँ, मैंने आपको इसका नाम नहीं बताया है। तो इसका नाम है दोस्तों सीवीड। तो दोस्तों सीवीड जाइम एक ऐसा फर्टिलाइजर होता है जिसको आप किसी भी पौधे में दे सकते हैं। इसमें दोस्तों सभी पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है। अगर आप इसको अपने फलों के पौधे में डालते हैं तो फलों के साइज बड़े हो जाते हैं। इसके साथ ही अगर आप इसे फूलों के पौधे में डालेंगे तो आपके जितने भी फूल के पौधे होंगे उसके पोषक तत्वों की सभी की पूर्ति हो जाएगी और इसके साथ ही उसमें मतलब हमारे जो फूल होते हैं वो भी बड़े आने लगते हैं। तो इसको हमने सिर्फ एक चम्मच डाल दिया है। अब इसके बाद दोस्तों मैं आपको दूसरा फर्टिलाइजर बताता हूँ। ये बिल्कुल फ्री का है और आपको आपके घर में ही मिल जाएगा। अगर आप इस खाद को अपने morpankhi ke paudhe में डाल देंगे तो आपके morpankhi ke paudhe में जितनी भी नाइट्रोजन की कमी है सभी पूरी हो जाएगी। आपका morpankhi का पौधा बहुत ही ज़्यादा हरा भरा और घना हो जाएगा। तो इसको हम कितना डालेंगे, इसको हम एक से दो चम्मच डाल देंगे। ये देखिए हमने इसमें एक चम्मच डाल दिया है। तो हमारा जो पौधा है थोड़ा बड़ा है तो इसको थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होगा। तो ये देखिए हमने लगभग इसमें दो चम्मच ये चीज़ डाल दी है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ ये क्या चीज़ है। अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों ये क्या चीज़ है। दोस्तों ये हमारे घर में जो हमारी चाय की पत्ती होती है वही मैं इसमें इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो जैसे कि आप अपने घर में चाय बना के इसकी पत्ती फेंक देते हैं तो आपको पत्ती को नहीं फेंकना है, आपको इसको अच्छी तरीके से वॉश करके रख लेना है और वॉश करने के बाद आप इसको अपने पौधे में डाल सकते हैं एक से दो चम्मच हर पंद्रह दिन में। इससे होगा कि आपके पौधे में जितनी भी नाइट्रोजन की कमी होगी वो सभी नाइट्रोजन की कमी पूरी हो जाएगी और आपका पौधा भी इसी तरीके से हरा भरा और घना हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आप मेरे इस बताए हुए टिप्स को फॉलो करेंगे तो आपका भी morpankhi का पौधा इसी तरीके से हरा भरा और घना हो जाएगा। तो अगर दोस्तों आपको morpankhi ke paudhe को कटिंग से उगाना है तो इसका जो वीडियो है मैं अगली वीडियो में आपको बता दूंगा। फिलहाल आप इस वीडियो को देख के इसको फॉलो जरूर करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगली किसी नई वीडियो में। Thank you for.